गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम पढ़ेंगे क्लास थर्ड का chapter number four long and short. एक वीडियो मैं इसकी बना चुका हूँ, उसमें हमने 49 पेज तक पढ़ लिया था। आज हम 49 पेज के कुछ क्वेश्चन हमने पिछली क्लास में कर लिए थे, आज हम उसी से आगे स्टार्ट करेंगे। पिछली वीडियो में मैंने यहाँ तक इस क्वेश्चन तक करवा दिया था, अब आपको इस क्वेश्चन से मैं करवाना स्टार्ट करता हूँ। Look for the things that are, तो यहाँ पर आपको 10 सेंटीमीटर की एक कोई चीज़ बतानी है, एक चीज़ बतानी है आपको, एक थिंग बतानी है 10 से 20 सेंटीमीटर के बीच हो, 10 से 20 सेंटीमीटर के बीच में हो, और एक 1 सेंटीमीटर की चीज जो 1 सेंटीमीटर से कम की चीज़ बतानी है। तो इसका आंसर मैं करवाता हूँ आपको। पहले क्वेश्चन जो हमें बताना था कि एक ऐसी थिंग जो 10 सेंटीमीटर की हो, तो वो होगी आपकी कलर पेंसिल। पहला हो जाएगा आपका कलर पेंसिल और दूसरा हो जाएगा फोटोग्राफ। जो आप फोटोग्राफ, बड़ी फोटोग्राफ खींचते हो वो 10 सेंटीमीटर तक की होती है, आप नाप के देखना। जो सेकंड थिंग थी वो हमें बतानी थी 10 से 20 सेंटीमीटर के बीच की, तो दस से 10 से 20 सेंटीमीटर के बीच की जो थिंग है वो है एक मोबाइल फ़ोन, मोबाइल फ़ोन और एक नोटबुक, नोटबुक जो आप जिसमें लिखते हो। एक और थिंग बतानी थी जो कि 1 सेंटीमीटर से कम हो, 1 सेंटीमीटर से कम है एक एंट, एंट होती है चींटी, लेमन सीड्स जो नींबू के जो बीज होते हैं वो, और शुगर क्रिस्टल, शुगर क्रिस्टल मतलब कि चीनी के दाने, ये सब 1 सेंटीमीटर से कम की हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमने जो इस क्वेश्चन में जितनी भी थिंग्स बताई थी उनमें से कोई एक थिंग यहाँ पर ड्रॉ करनी है। तो अब मैं आंसर, मैंने यहाँ पर दो चीज़ें ड्रॉ की हैं। पहला फ़ोटो फ्रेम, फ़ोटो फ्रेम में ये एक सीनरी, नेचुरल सीनरी बनाई है मैंने, और सेकंड मैंने आपके जो मैथ की बुक है वो मैंने यहाँ पे ड्रॉ की है, आप भी इसमें से ड्रॉ कर सकते हो। पेज नंबर 49 के सभी क्वेश्चन हमने कर लिए। अब पेज नंबर 50 पे चलते हैं। पेज नंबर 50 में जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो हमसे पूछा है कि अपने थंब और लिटिल फिंगर को स्केल से नापिए। ये क्वेश्चन ये पूछा है कि आपकी जो लिटिल थंब है और जो थंब है, जो अंगूठा है, और लिटिल फिंगर जो अपनी चटकली उंगली है, देखिए इस बच्चे का जो हैंड है ये हो जाएगा थंब और ये है लिटिल फिंगर, तो इनमें से कौन सी चीज़ बड़ी है? तो मैंने आंसर जो मैंने नापा, मेरा जो अंगूठा है वो है फाइव सेंटीमीटर का और जो लिटिल फिंगर है, चटकली उंगली, वो है सिक्स सेंटीमीटर की। यानी कि जो मेरी लिटिल फिंगर है वो वन सेंटीमीटर बड़ी है मेरे अंगूठे से। तो आंसर लिखेंगे हम, the little finger one centimetre longer than thumb. तो मेरे अंगूठे से एक सेंटीमीटर ज़्यादा है। और आप मेज़र, आप टेप ला सकते हो, जो ये मेज़र टेप होती है वो अपने स्कूल में, और नाप सकते हो चीज़ें हैं। हैंड कलाई नाप सकते हो, अपना सिर नाप सकते हो, अपनी उंगलियों का हाथ का नाप सकते हो आप स्केल से। यहाँ पे क्वेश्चन दे रखा है, how will you know the number of centimetre if you measure with a rope, shoes. Rope होती है रस्सी, शूज स्ट्रिंग्स जो आपके फीते होते हैं वो, थ्रेड धागा। अगर आप इन चीज़ों से नापोगे तो आप सेंटीमीटर कैसे बता पाओगे? तो ये बता पाना मुश्किल है। अगर वो रोप आप पहले से स्केल से उस रोप पे निशान बना दो कि स्केल से उस रोप को नाप दीजिए और फिर वहाँ पे वन सेंटीमीटर टू सेंटीमीटर जैसे ये रोप है, आप स्केल से इसको नाप दीजिए। यहाँ पे one centimetre two centimetre three centimetre एक कलर से निशान बना दीजिए। तो आप इससे अगर कलर से निशान बना दोगे तो बाद में ये एक स्केल के रूप में काम करने लग जाएगा। नहीं तो हम सेंटीमीटर नहीं बता सकते इनके मदद से अगर हम नापते हैं तो। अभी पेज नंबर 50 के सभी क्वेश्चन हमने कर लिए। पेज नंबर 51 पे मूव करते हैं। 51 पे आपको एक लिस्ट मिलेगी, एक आपको टेबल मिलेगी, उसको आपको कंप्लीट करना है। उसमें क्या करना है आपको, आपको ये चीज़ें मेज़र करनी है, अपनी अपनी मेज़र करनी है और अपने फ्रेंड की मेज़र करनी है। नोज़, नाक अपनी मेज़र करनी है और अपने फ्रेंड की। फिर अराउंड द रिस्ट आपकी जो कलाई है उसको अपनी पहले अपनी कीजिए, फिर अपने फ्रेंड की, फिर हेड को, फिर ईयर को, कान को, फिर हैंड, हैंड को, हाथ को। तो ये सब आप मेज़र कीजिए और अपने फ्रेंड के साथ कंपेयर कीजिए। तो मैंने ये कर रखा है। मैंने जब नापा तो मेरी जो नोज़ है वो थ्री सेंटीमीटर आई और मेरे फ्रेंड की भी नोज़ थ्री सेंटीमीटर आई। जो रिस्ट है, मेरी जो कलाई है वो मेरी बारह सेंटीमीटर आई और मेरे फ्रेंड की इलेवन सेंटीमीटर आई। मेरी वन सेंटीमीटर ज़्यादा थी मेरे फ्रेंड से।
जो मेरा हेड है, सिर है, वो मेरे 36 सेंटीमीटर आया और मेरे फ्रेंड का 35 सेंटीमीटर आया। जो मेरे कान है, ईयर है, वो मेरे 5 सेंटीमीटर आए और मेरे फ्रेंड के भी 5 सेंटीमीटर आया। हैंड जो है, मेरे जो हाथ हैं, वो मेरे 12 सेंटीमीटर आए, 12 सेंटीमीटर, और मेरे फ्रेंड के 11 सेंटीमीटर आए। अब इसी चार्ट के अकॉर्डिंग जो हमने बनाया है, नीचे दिए गए क्वेश्चंस हमें करने हैं। ये तीनों हमें उन्हीं के जो इन्फॉर्मेशन मैंने अभी बताई आपको, उनके आधार पर करने हैं। चलो अब इन तीनों, इन चारों क्वेश्चन को करते हैं नोटबुक में। फर्स्ट क्वेश्चन पे जो बताना है कि who has the biggest head and who has the smallest head. तो जो आपके फ्रेंड और आपका जो हेड का जो मेजर है उसमें सबसे ज़्यादा किसका है और कम किसका है। तो अब देखिए हेड जो है, मेरा जो हेड था वो 36 सेंटीमीटर था और मेरे फ्रेंड का 35 सेंटीमीटर था, यानी कि जो मेरा हेड है वो 1 सेंटीमीटर ज़्यादा है मेरे फ्रेंड के हेड से। तो मेरा हेड जो बिग बिगर हेड है, हेड है वो होगा my head, जो कि है थर्टी सेंटीमीटर, थर्टी सिक्स सेंटीमीटर्स, और जो स्मॉलेस्ट हेड होगा वो होगा मेरे फ्रेंड का हेड, जो कि 35 सेंटीमीटर्स हैं। अब यहाँ पर हमें बताना है कि हमारा जो हैंड था, जो हमारे हैंड था वो सबसे बड़ा हैंड किसका था। तो अभी हम टेबल पे चलते हैं। हैंड जो था मेरा था ट्वेल्व सेंटीमीटर्स और मेरे फ्रेंड का हैंड, हैंड की जो लेंथ थी वो थी 11 सेंटीमीटर, क्योंकि ट्वेंटी, ट्वेल्व इलेवन से ज़्यादा होता है, यानी कि मेरा जो हैंड था वो लॉन्गर बड़ा था मेरे फ्रेंड के हैंड से। तो आंसर हो जाएगा लो, तो my hand हो जाएगा लॉन्गेस्ट हैंड, जो कि है 12 सेंटीमीटर्स। अब करते हैं अब which is longer your ear और your nose. तो मेरी नोज़ और ईयर में कौन ज़्यादा बड़ा है। तो अब देखिए टेबल पे चल, देखिए मेरी जो नोज़ है वो 3 सेंटीमीटर है और ईयर है 5 सेंटीमीटर, यानी कि मेरा जो ईयर है वो नोज़ से दो सेंटीमीटर, टू सेंटीमीटर ज़्यादा है। तो हम आंसर लिखेंगे my year, पहले हम मेजर लिखेंगे ईयर का 5 सेंटीमीटर और नोज़ का 3 सेंटीमीटर्स, फिर लिखेंगे answer my ear is 2 centimetres longer than my nose. तो मेरे नोज़ से 2 सेंटीमीटर ज़्यादा है मेरा ईयर का नाप। जो लास्ट क्वेश्चन है वो है तो आपका जो नेल है वो क्या आपके नेल किसी दोनों के नेल वन सेंटीमीटर से ज़्यादा हैं? क्या आपके नेल वन सेंटीमीटर से ज़्यादा हैं? तो हम जो कि नेल जो नाखून जो रखते हैं वो गलत बात है, तो हम नाखून नहीं रखते हैं। No we don't have nails, हम नाखून नहीं रखते हैं, हम नाखून समय पर काट देते हैं। अभी हमने पेज नंबर 51 कंप्लीट कर लिया। अब 52 पे मूव करते हैं। 52 पे क्या है कि एक जो एंट है, चींटी है, उसे ये जो ग्रेन है उसके पास जाना है। अब इसी के बेस पे उन्होंने चार उनके रास्ते हैं, road A, road B, road C और रोड डी, इस ग्रेन के पास पहुंचने के। तो अब हम इसी के बेस पे एक क्वेश्चन है, कैन you draw ए, तो ये क्वेश्चन एक पूछा है, तो can you tell her which is shortest, तो हम क्या बता सकते हैं कि इसमें से सबसे छोटा रास्ता कौन सा है? तो वो आप मेज़र भी कर सकते हो और ये डायरेक्ट भी देख सकते हो। देखिए जो बी है वो सबसे छोटा है रास्ता, सबसे छोटा रास्ता है रोड बी। इसका आंसर देखिए ये चित्र मैंने बना दिया है। अब आंसर है इसका road B is the shortest among all the four paths. जो भी पांच, जो चार, जो फोर रोड्स दे रखे हैं उनमें सबसे जो छोटा है वो रोड बी है। अब इसी के इसी चार्ट के बेस पे एक क्वेश्चन दे रखा है यहाँ पर, वो ये कह रखा है कि क्या आप रोड बी से भी छोटा एक रोड बना सकते हो जो कि चींटी ये जो एंट है वो वहाँ पर जा सके। तो अब तो और उसकी लेंथ क्या होगी, उस रोड की लेंथ क्या होगी। हमने देखिए यहाँ पर रोड ई बना दिया है, ये देखिए सीधा रोड बना दिया है, सबसे छोटा रोड जो कि टेन सेंटीमीटर है, जिसकी लेंथ क्या है टेन सेंटीमीटर। अब आंसर क्या रखेंगे, आंसर लिखेंगे yes there can be a road be a road E shorter than these. जो पांचों रोड हैं, फाइव रोड्स हैं, उनमें सबसे जो छोटा रोड हमने बनाया है वो है road E, and the length of the that road is ten centimetre, और जो इसकी जो लेंथ है इस रोड की वो है टेन सेंटीमीटर के बराबर।
आज हमने देखिए यहाँ से स्टार्ट किया था, आज हमने आज हमने 49 के इस क्वेश्चन से स्टार्ट किया था और 49 पेज कंप्लीट करते हुए 50 पे गए हम, 50 भी कंप्लीट किया, 51 कंप्लीट किया और 51 के बाद हमने 52 कंप्लीट कर लिया। नेक्स्ट क्लास में हम पेज नंबर 53 से स्टार्ट करेंगे, how long is a metre. तो यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे। आज के लिए हम पेज नंबर 52 तक ही कंप्लीट करेंगे। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगती है, देखिए मेरे चैनल का नाम है Kid's Learning, आप इस रेड बटन को दबा सकते हो, क्लिक कर सकते हो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, और मेरे यहाँ पे लाइ, लाइक का बटन है उसे भी आप क्लिक कर सकते हो ताकि आपको ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो बन स, मिल सके। आप हमारे चैनल को सपोर्ट कर सकते हो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके और जो बेल आइकन है उसे प्रेस करके। तो thank you for watching my video. आपके लिए मैं अच्छे अच्छे ऐसे वीडियो लाता रहूँगा। और आपको पिछली जो चैप्टर हैं where to look chapter number 1 से 3 तक आपकी उनकी वीडियो देखनी है तो आप प्लेलिस्ट में जाके क्लास थर्ड मैथ्स की प्लेलिस्ट नाम है क्लास थर्ड मैथ्स, आप उस प्लेलिस्ट में सभी वीडियो देख सकते हो। Thank you for watching my video.